नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं मनी नाइन झटपट। पाई पाई जोड़कर दोस्तों रिश्तेदारों से मदद मांगकर आम आदमी अपने घर का सपना पूरा करता है, लेकिन अब इस सपने को पूरा करना भी मुश्किल होने जा रहा है, क्योंकि इस साल देश में प्रॉपर्टी की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ने की बात कही जा रही है। रॉयटर्स पोल प्रॉपर्टी एनालिस्ट के मुताबिक इस बार प्रॉपर्टी की कीमतों में आने वाली तेज़ी पिछले पाँच सालों में सबसे ज़्यादा रहने वाली है। यानी अब आगे घर खरीदने वालों की जेब पर बोझ बढ़ने वाला है। इस साल घरों की औसत कीमत साढ़े सात फीसदी बढ़ने का अनुमान है। वहीं अगले साल और 2024 में घरों की औसत कीमत छः फीसदी तक बढ़ेगी। मुंबई और दिल्ली एनसीआर में घरों की कीमत इस साल चार से पाँच फीसदी तक बढ़ेंगी। वहीं बेंगलुरु और चेन्नई में घर की कीमतों में मामूली वृद्धि होगी, लेकिन अगले दो सालों में यहाँ कीमत साढ़े पाँच से साढ़े छः फीसदी के दायरे में बढ़ेंगी। आखिर घरों की कीमत बढ़ क्यों रही है? इस पर एनालिस्ट का कहना है कि देश भर में हाउसिंग डिमांड बेहतर बनी हुई है, इससे प्राइस को सपोर्ट मिल रहा है। दूसरी ओर बिल्डिंग मटेरियल के दाम बढ़ने से घरों की कीमत भी बढ़ रही है। एनारॉक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट्स के चेयरमैन अनुज पुरी का कहना है कि घरों की मांग में सुधार और सीमेंट, स्टील, लेबर सहित कंस्ट्रक्शन में उपयोग होने वाले बेसिक रॉ मटेरियल के बढ़ते दाम कुछ ऐसे प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से देश भर में प्रॉपर्टी प्राइस ऊपर की तरफ चढ़ रही हैं। ब्याज दरों के बढ़ने से भी घर खरीदारों के सामने मुश्किल खड़ी हो रही है। इस सिनेरियो का सबसे ज़्यादा असर पहली बार घर खरीदने वालों पर दिख सकता है। ऐसा नहीं है कि केवल नया घर खरीदना ही महंगा होगा। रिपोर्ट के मुताबिक बहुत से प्रमुख शहरों में मकानों का किराया भी इस साल बढ़ने वाला है, क्योंकि जो लोग इस साल महंगा घर खरीदेंगे तो निश्चित ही वो इसे महंगे किराए पर ही चढ़ाएंगे। जेएलएल के रिसर्च डायरेक्टर रोहन शर्मा कहते हैं कि आगे ब्याज दरें और बढ़ने के बीच मौजूदा किफ़ायती स्तर पर मकान खरीदने का मौका अगली दो तीन तिमाहियों में खत्म हो जाएगा। नाइट फ्रैंक के रिसर्च डायरेक्टर विवेक राठी बताते हैं कि होम लोन इंटरेस्ट रेट एक फीसदी बढ़ने से मकान खरीदने की अफोर्डेबिलिटी सात फीसदी से ज़्यादा घट जाती है। ज़्यादातर एनालिस्ट का मानना है कि अगर रेपो रेट छः फीसदी या इससे ऊपर जाता है तो हाउसिंग एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा स्लो डाउन आ सकता है, क्योंकि लोग महंगाई से पहले ही परेशान हैं और महंगा लोन लेकर घर खरीदना उनकी मुश्किलों को और बढ़ाएगा।